यहाँ पर Agniveer स्कीम वर्सेस सब्जी मार्केट चल रहा है। मान लीजिए एक बंदे का कंपनी है, टमाटर की कंपनी है, और वो टमाटर के प्राइस वो फिक्स करता है एक केजी का पाँच लाख रुपया। अब पाँच लाख रुपया में टमाटर तो कोई खरीदेगा नहीं। फिर वो उसको क्या करता है, धीरे धीरे बोलता है कि ये टमाटर तो कोई खरीदेगा नहीं, इसको तीन लाख में कर लेता है, फिर भी लोग नहीं खरीदते। एक लाख रुपया तब भी नहीं खरीदता है, पचास हज़ार रुपया कर लिया तब भी नहीं खरीदता है एक के जी का। तब वो ये क्या सोचते कि जो मेरे कंपनी में जो लोग हैं ना, उनको मैं ज़बरदस्ती करता हूँ कि तुम लोग ना इसको मतलब एडवर्टाइजमेंट करो और ये पचास हज़ार में बेचना चाहिए एटलीस्ट। तो वहाँ पर क्या करते हैं, जो मेरे लोग होते हैं वो एडवर्टाइजमेंट करते हैं। Agniveer के साथ यही चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए उड़ीसा कैबिनेट अभी अप्रूव किया है ten percent reservation for ex Agniveer in state of uniform service. Uniform service होता है जहाँ पर बंदा यूनिफॉर्म में सर्व करता है, like group C and D के लिए इन्होंने वैकेंसी रिजर्वेशन किया है Odisha Government. सबसे हंसी वाली बात क्या है इसमें कि इन्होंने जो अप्लाई किया है, उन्होंने अप्लाई किया है किसमें, और रिटन एग्जेम्प्टेड नहीं किया, फिजिकल एग्जेम्प्टेड कर दिया। क्यों? मतलब फिजिकल तो ऑलरेडी बंदा फिट रहता है Agniveer में, तो फिजिकल एग्जेम्प्टेड का तो कोई मतलब नहीं, फिजिकल तो एक्सक्यूजेस का कोई मतलब नहीं था, मतलब था रिटन का कि मैं चाहता था कि बंदा यहाँ से जा रहा है तो एटलीस्ट उसको रिटन नहीं देना पड़े। फिजिकल तो ऐसे भी फिट है, मेडिकल तो ऐसे भी फिट है सेना में, तो इसको ये इन्होंने उल्टा कर दिया। मतलब बात वही है, बिक नहीं रहा है तो ज़बरदस्ती कुछ ना कुछ करके आप इसको बिकवाओ, ठीक है। तो यहाँ पर चलो पढ़ते हैं न्यूज़। यहाँ पर देखो, Agniveer will enjoy ten percent reservation in all group and C D post in Odisha recruitment in the uniform service of Odisha. Uniform service क्या क्या होता है इन्होंने लिखा है यहाँ पर, ठीक है। मेरे को सबसे हंसी आया कि इन्होंने ना उसको एग्जेम्प्टेड नहीं किया, किसको एग्जेम्प्टेड नहीं किया, रिटन को माफ नहीं किया, रिटन को एक्सक्यूज नहीं किया, फिजिकल को एक्सक्यूज कर दिया इन्होंने, ठीक है, ताकि बंदा मतलब रिटन में फेल हो जाए और जो रिजर्वेशन हमें देना पड़ना होता है वो ना दे, ठीक है। ये तो मेरे को सबसे बड़ा हंसी आया, इसके लिए मैं डिटेल वीडियो बना रहा हूँ, थोड़े आपको बता देता हूँ कि किस किस में आपकी वैकेंसीज यहाँ पर है। आ, ये video only for Odisha candidate के लिए है। यहाँ पर उन्होंने लिखा है, इनका जो पहला चीफ मिनिस्टर है, अभी meeting chaired by chief minister Mohan Majhi, आ, इनको मैं आगे जाके हराऊंगा इलेक्शन में, ठीक है। सितंबर 12 2024 को अप्रूव किया। Farming in the Odisha ex Agniveer recruitment to the uniform service rules 2024 under. यहाँ पर जॉब आपको दिया जाएगा ग्रुप और सी पोस्ट का, सी एंड डी का, जहाँ पर आपको फिजिकल नहीं देना होगा लेकिन रिटन देना होगा। मतलब ये है कि चार साल के बाद बंदा जाएगा फिर रिटन में फेल हो जाएगा, क्योंकि उसकी तो टच नहीं रहा, चार साल में तो फौजी काम करता रहा, और चार साल के बाद इनको तीन साल का इन्होंने एज रिलैक्सेशन दिया। मतलब मान लीजिए आपका सत्ताईस लास्ट एज है, पच्चीस लास्ट एज है, तो तीन साल उसमें ऐड कर लीजिए, तीन साल की आपको रिलैक्सेशन दिया है उड़ीसा कैंडिडेट को। और साथ में आप police, forest, exercise, sorry excise और फायर और any service as decided by government from time to time. अभी के लिए इन्होंने आपको police service, forest service, excise department और फायर सर्विस, इनों में आपको अप्रूव्ड दिया है इन चार सर्विस में। इनमें भी रैंक दिया है ग्रुप सी और डी। ए और बी पोस्ट आप अप्लाई नहीं कर सकते, सी और डी ही अप्लाई कर पाएँगे, क्योंकि वे चाहते जो सिपाही आप बन के रह रहे वही सिपाही बन के ही रहेंगे, उससे अच्छा अफसर बन नहीं सकते आप लोग, ठीक है। अगर ऐसा होता है टेन परसेंट रिजर्वेशन दे रहे हो, सारे के लिए दो। जो ओपीएससी के जो कमीशन होता है, जैसे यूनियन पब्लिक कमीशन होता है ना, यूपीएससी, ओपीएससी भी होता है, उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन, उसमें भी टेन परसेंट आपको देना चाहिए। जो बंदे में क्रेडिबिलिटी होगा, जो बंदे में क्वालिटी होगा, वो अपने आप कर लेगा, नहीं कर पाए तो नहीं कर पाएगा। तो इसलिए ये देना चाहिए था, उन्होंने तो दिया नहीं, चलो कोई बात नहीं। अभी मेरे को हँसी किस चीज़ों में आया, हँसी इस चीज़ों में आया कि इन्होंने एक्चुअली में रिटन को देना चाहिए था, लेकिन इन्होंने फिजिकल को यहाँ पर अहमियत दे दिया। इसलिए जो बंदा चार साल के बाद आएगा उसके क्या है, उसके बारे में हम डिटेल्स वीडियो बनाएँगे। जो भी उड़ीसा कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं, आप इस डिसीजन से खुश है नहीं है, या फिर Agniveer पूरी तरीके से बंद हो जाना चाहिए, रेगुलर के थ्रू आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए, जो भी सोचते हैं आप नीचे कमेंट करें। कौन-कौन उड़ीसा से वीडियो देख रहे हैं और कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं, नीचे कमेंट्स करिए। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। जय हिंद।